नमस्कार दोस्तों मैं आप सभी का चिर परिचे दोस्तों पस्तित हुआ आप सभी की सिवा में एक ब्यादी महतोपून जानकारी को लेकर के जिहां रात को सोते वक्त भूनी हुई दो लोंग खाने से जो होगा आपने कफी सपने में नहीं सोचा होगा यह है आज का हमारा टोपिक आप सभी के लिए वर्तमान समय में प्रदूशन के कारण सांस लेना मुश्किल हो गया है हम प्रतेक सांस के साथ अपने शरीर के अंदर कई प्रकार की किटारों का सेवन करते हैं एवं अधिक भाग दोड के कारण हम अपने शरीर पर वैसे भी कम ही ध्यान दे पाते हैं जिससे हमारा स्वास्त काफी कमजोर रहता है या हमें कई प्रकार की बिमारियां होती रहती हैं जिसके लिए हम कई प्रकार की दवाओं का seven भी करते हैं जिससे हमें आर्थिक नुक्सान काफी होता है लॉंग तो आप सबीने देखी होगी या फिर आप उसका seven भी करते होंगे ज़्यादा तर इसका seven आप सबजी का स्वाद बढ़ाने के लिए करते हैं या फिर छोटी मोटी बिमारियों में भी इसका सेवन होता है दोस्तों आज जो हम आपको उपाय बताने जा रहे हैं और अगर आप वह उपाय करते हैं तो आपको काफी समस्याओं से छोटकारा मिल जाएगा अगर आप रात को सोते वक्त दो या तिन लोंग अंगारों पर अर्थात भून कर खाएंगे तो इससे आपको काफी फायदा होगा ध्यान रहे जादा देर अंगारे पर रखने से यह जल जाएगी एवं इसके और शर्धियागून खत्म हो जाएंगे नश्ट हो जाएंगे असली लोंग की सबसे पहले पहचान जाल लेते हैं दुकानधा आपको बताएंगे कि एक लोंग कितना कमाल का होता है आये जानते हैं लोंग के फायदों के बारे में रात को लोंग से होने वाले साथ फायदे श्वसं संक्रमर से छुटकारा मिलता है लोंग एक प्राकृतिक दर्द निवारक है और साथ ही यह रोगान उसे भी बचाता है भुना हुआ लॉंग गले की खराश से छुटकारा पाने में मदद करता है दांप दर्द से आराम जिहां आपका पास के एक टुकडे की सहायता से थोड़ा सा लॉंग का तेल या भुना हुआ लॉंग का चून पीडा दायक दांत या अपने मसुड़ों पर लगा कर दर्द को कम कर सकते हैं इसके अलाबा यह संक्रमर को ही कम करेगा सुजन को यह कम करता है पीडा दायक मांस पेश्यों की मालिश के लिए लॉंग तेल का उपयोग करें इससे आपको जल्द ही आराम हो जाएगा घावों का इलाज करें लॉंग बहुत तिब्र होता है घाव के इलाज के लिए जैतून के तेल में थोड़ा सा लॉंग का तेल मिला कर घाव पर लगाएं यह घाव को ठीक करने में मदद करेगा पाचन में सुधार भुना हुआ लॉंग उल्टी दस्त आंत्रगैस और पेट के दर्द को कम करने में सहायता करता है बस थोड़ा साउधान रहें क्योंकि लॉंग बहुत तिब्र होता है इसका ज्यादा सेवन आपको परिशान कर सकता है खासी जुकाम अगर आप इस प्रकार इसका सेवन करते हैं तो आपको कभी भी खासी जुकाम जैसी तकलीफ नहीं होगी साथ ही अगर आपको सर्दी जुकाम है तो भी आप इसका सेवन कर सकते हैं क्योंकि इसके अंदर इजिनाल नामक पदार्थ पाया जाता है जो हमारे शरीर को गर्म करता है जिससे हमारी सर्दी जुकाम ठीक हो जाती है अगर आपको एस इडिटी या कोई पेट संबंधी बीमारी है तो इस प्रकार लॉंग का सेवन करने से यह पूनतया ठीक हो जाएगी पेट में दर्द अगर आपके पेट में दर्द रहता है या फिर पेट में कीडों की शिकायत है तो भी आप इसका सेवन कर सकते हैं मसूडों के अंदर दर्द हो रहा हो तो अगर किसी व्यक्ति को मसूडों के अंदर दर्द रहता है तो प्रती दिन सुबह उठने के पास चाथ दो या तिन लोंग का सेवन काफी लाब दायक होता है रक्त को ये साफ करता है जिहां प्रती दिन दो लोंग भून कर खाने से सब्सक्राइब लाइए वाद में लेए लाएन 1010 ग्राम 15 के ब्रतर के वाधा में 245 डाल दीजिए जब यह सखत हो तब इसे चाया में सुखा कर 5-5 ग्राम के मात्रा में भोजन के बाद सुबह और शाम को पानी के साथ लीजिए आपको लाब होगा गठिया रोग में लोंग भुना हुआ सुखागा एलूवा एवं काली मिर्च 5-5 ग्राम इन सभी को कूट करके पीस लें और घीगवार के रस में मिला करके चने के आकार के बराबर की गोलियां बना कर चाया में सुखा लें उसके बाद एक एक गोली सुख शाम लेने से गठिया का रोग नश्ट हो जाता है चकर अगर आपको आ रहा है तो सबसे पहले दो लोंग लें और इन लोंगों को दो कप पानी में डाल कर उबालने फिर इस पानी को ठंडा करके चकर आने वाले रोगी को पिलाने से चकर आन पीपरमेंट के एक गलास पानी में मिला करके काड़ा बना कर पीना चाहिए टॉंसिल बढ़ना कम हो जाता है दांतों में अगर दर्द हो रहा है तो पांच गराम निम्बू के रस में तीन लोंग को पीस कर मिला लें इसे दातों पर मलें और खोखल में लगाएं इससे दां और श्वास का रुकना खत्म हो जाता है दांतों में अगर कीड़े लगए हो तो कीड़े लगे दांतों के खोखल में लोंग के तेल को रुई में भिंगो कर रखें इससे दात के कीड़े नश्ट होते हैं और दर्द कम होता है अगर आपको कब्ज है तो लोंग 10 ग्राम काल खाने के बाद खुराक के रूप में लें आपको लाव होगा अगर आपको कमर दर्द है तो लौंग के तेल की मालिश करने से कमर दर्द के अलावा अन्य अंगू का दर्द भी मिट जाता है इसके तेल की मालिश नहाने से पहले करनी चाहिए ताकि आप नहा करके फ्रेश हो सक जिहां दोस्तों तो ये थी आज की जानकारी आप सभी के लिए अगले एपिसोड में आप सभी के साथ जुड़ते हैं को और बेहदी महतो पूर्ण जानकारी को ले करके तब तक के लिए धन्यवाद नमस्कार दोस्तों